समस्कार हिंदी में बहुत सी चीज़ ऐसी है जो एकदम प्राथ्मिक है लेकिन आगे चल करके भी लोग उसको नहीं समझ पाते हैं नहीं जान पाते हैं उनमें से ही एक है बिराम चिन्द और बिराम चिन्द का यदि सही प्रियोग नहीं किया गया तो आर्थ कामर्च हो जाता है जैसे कुछ उगारण भी है कि यह दो वाक्ति हैं इन दोनों वाक्तियों में एक ही विराम चिन्द का प्रियोग हुआ है बस खाली सब्दों में प्रियोग में अंतर कर जाए और इस अंतर से अर्च एकदम भिन हो गया है जैसे पहला है रोको मत जाने लो यहां पर्धम वाक्तियों में जाने से रोका गया है दूसरा वाक्तियों रोको मत जाने लो दूसरे वाक्तियों में जाने के लिए तहार गया है सब वही हैं सब में कोई उतर नहीं है सिर्फ वीरामन चिन्त के प्रीयोग से अर्ष एकड़ंु होए इसलिए हम सबीकित एलिए विलामन चिन्त का उचित प्रीयोग के तो आए आज की इस वीजियो मैं आपको विलामनो के बारे में बताता हूं तो हिंदी में कई विरामचिन हैं और व्यापरण की द्रिश्ट से यह सब आउसे हैं विराम का मतलब होता है विश्रा लुकना कि दियर लुकना यह अलग अलग विरामचिन इसको इस पस्ट करते हैं सबसे पहला अलग विराम अब चला अवो इसमती एन Anda का तातवर है थोड़ा सा बहुत ऑगा बहुत कम समय के लिए उतना यह अल्विराम होता है जैसे उदारण के लिए राम और सीथा राम सीथा बन गए बन को गए यह एक ही वादी का हिस्सा है दो चीजों को इसमें हम राम और सीथा नहीं सकते हैं लेकिन इसका हंद्र है अल्विराम का प्रियोग करके हम नहीं यहां परवार सीथा बन को गए लिखा है इसी तरह से शुधीर महेश और राम कल दिल्ली जाएंगे तो यहां देखे एक ही वाक्य में कुछ चीजों को अलग अलग करने के लिए विराम किन्द का अलग विराम को अपने योग किया जाता है और इसमें बहुत कम समय के लिए बहुत कम समय के लिए विराम होता है इसे अलग विराम करते हैं इसी पकार से दूसरा है अलग विराम अलग विराम का जो चिंद है वह वाक्य में इस पकार आगा है अलग विराम से थोड़ा सा अधीद समय और विराम से थोड़ा कम समय रुकने के लिए जब वाक्य में रुणना होता है तो हम पार अर्ध विराम का प्रियोग किया जाता है जैसे लानस किया थोड़ा हो अधी म वके प्रींब जलगा कlles समय कुआ होता है वह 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 वन automate प्र chemicals आया है अधिएा राहSुआ पंदous झाम कि यहां कि इसी प्रकार से दूसरा हुदारण कठें परिस्राव करो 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 कि परिख्षा आने वाली है कि परिख्षा आने वाली है कि ऐसे ली तीसरा है तुसरा तीसरा विरांटिन है पोड़ विरांटिन है कि अधिक समय के लिए रुखते हैं कि अधिक समय के लिए रुखते हैं और उड़ विरांटिन है कि अधिक समय के लिए रुखते हैं और तब रुखते हैं जब वाग के पूरा हो जाता है जैसे उदाहें और इसका चेंद यह है उदाहें मोह अच्छा रखता रहें स्लाम कल दिली जाएगा इसे जब वाग के पूरा हो जाता है तो उस रिसी जाती है और यह पूर विरांटा का चिंद्ध पूर विरांटा मत्ता होना है वाग के पूरा हो जोगा है इसके बाद फ्रस्नों वात्यक चिंद्ध है यह चिंद्ध को इस प्रकार के भी लिखिए है प्रस्नमाच चिंद्ध को इस रूप में लिखा जाता है और वाक्य में इसका प्रियोग उस इस्थान पर किया जाता है जहां जिस वाक्य में प्रस्न का बोद होता है तब वहां पर इस प्रकार के चिंद्ध का प्योग दिया जाता है यहां पर इस चिंद्ध का प्योग दिया जाता है और इसे प्रस्न सुचक या प्रस्न वाचक बिरांग जिन्ध कहते हैं कि इसी तरह से तो आज तो बिरा आज तो बिरा पूर बिरा और प्रस्न वाचक या इसके बाद है बिसमयादी बुल खक शिर्ज में पारके बाद है विसमय बूल है या विसमय सुचक या विसमयादी बुल है इसको हम इस प्रतार से लिखते हैं और इसका प्रयोग किनकी इस्थियों में होता है हर्स की इस्थिति में आजचरी की इस्थिति में दुख की इस्थिति में विवाद की इस्थिति में जैसे हाई वह बीमान है इसी तरा से आहाँ आहाँ वह बावन में पूल के लिए हैं इसी तरा वाह बहुत सुन्दा आहाँ इसी तरा से आहाँ ईसी तरा से तो यह वर बिस्मियाद ही बूर है जिन्द है और यह हार्फ बिस्मिय दुख्ध बिसाथ आज इस जिन्दक आपके लोग किया जाता है उद्धरण चिन्दक दो पर आता है पहला है एक अप्रण आजे लगे आजे लगे कर लेकाँ आजे लगे लुजगे तो एकल उध्रण और यूगर उध्रण एकल उध्रण चितनी का प्योग उस समय किया लाता है जब हम किसी कथम में विशेश चीज़ पर घान दुलाना जाते हैं जैसे एकल उध्रण कामाईली जैसंतर प्रसात की रजना है तो कामाईली में जो चिन में लगा हुआ है उसे एकल उध्रण चिन में कहेंगे इसे प्रकार से अभी व्यार साथ कुरता लगाएं कालित आज वार रजित नाटक है एकल उध्रण चिन हुआ अब यूगाद उध्रण चिन युगा दो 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 नेता जी नेता हाद जान दीजिगा तुम मुझे गुंदू मैं तुम्हें आनादी हुगा कर दो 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 । कि इसी तरह से तुल्सी राज्ट में लिखाया है पारहित सब्सक्राइब नहीं हाई है तो यह एकल उध्रण और यूगल उध्रण की दा प्रियोग इसको मैंने इस्वश्च किया अब इसके माद है योजट्ट कि वल्सक्राइब कि दो शॉपन को जोड़न καई करता है और यह को सब्द समान इसतर के होते हैं खास तोपल पर यम जीतक ones या कि समय कि सब्दों में बिल्दद पुनरूत सब्दों में सब्दों में जैसे दिन दिन राद राद एक एक साथ साथ इसी पतार से पहला पुर्ण की सब्छा दूसरा है दौन्द समास दौन्द समास में जैसे माता पिता भाई रहें छोटा बना तो इस प्रकार से हमें देखा कि पुरूद सब्दों में पुरूद का मतलब होता है एक ही सब्दों दौबारा पिता है इसका प्रियोग होता है कि इसके बाद देखिए आगा विराग फिन बहुन मात्रूण है और हम इसका प्रियोग करते हैं लें जानते हैं तो यह है कि लाग हो के लिए कि इसी को संचे को भी बहुते हैं और इसका निसान इसके लाग होता है जब किसी बड़े सब्द को छोटे रूप में लिखते हैं तर इसका प्रियोग करते हैं जब उसको लाग जाते हैं या उसको संचेट में लिखते हैं अगर जैसे कोदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश को मैं क्या रिखा उत्तर प्रदेश को यजदीत इसको हमने रिखा मध्यय करते अज़ेन डॉक्टर डॉक्टर को हमने ऐसे लिए तो यह वादा प्रियोर जब इसी बड़े सब्द को हम छोटा तरके संचेर पर लिखते हैं तो उसे लागव या संचेर पर कहते हैं इसी प्रणार्थ है अगला है हाल संपाने आर फुच्छिपरा है ग्रुचिपरा है कि पूरा है कि इसका इसान यह होता है और इसका में प्रियोग बहुत आपका वाक्य में लिखते समय यदि कोई चीज छूट गई हमसे तो प्रिश्दे वाक्य को काट करके अलग से दिखने के वजा है हम किस चिन्दका प्रियोग करते हैं जैसे है श्यान प्रियोग के लिए और लिखेंगे अच्छा श्यान अच्छा लड़ता है इसी प्रियोग के लिए मोहन जा रहा है अब उनको लगा चूट गया वाक्य में तो हम यहां पर इस तुचित पूरक या हंसमत चिन्दकों लगा करके लिखेंगे स्कूल या घर कुछ भी लिखें जो रुचित को मोहन स्कूल जा रहा है इसी तरह से तुम आये नहीं दिया हमने अब इसको तुम आये लिखत दिया है लिख लगा है तो हम उसको पूरा करने के लिए तुम कब आये तो इस चिन्दकाज़त को जो हम दखते हैं वाक्य में तो यह हंसमत या तुट पूरक वाक्ट को चिन्द होता है पूर भूर कर दो है वाक्य में तुम आये लिखते हैं एह लगा है वाक्य में दुम आये लिखते हैं अब यह हैं विवरण चिन्ड विवरण चिन्ड हम किसी खीड का जब विवरण देना चाहते तो वहां पर इसका प्रियोग दखते हैं जैसे पुदाद के लिए विवरण प्रिया विश्य संद्री तीन प्रिय है यहां पर इसके बाद हम लेखिए विवरण प्रिया विश्य संद्री तीन चाहर बेखते हैं जोदी है ऐसे लिए सब्तों का विवरण करण चाहर विश्य संद्री विवरण प्रिया विवरण प्रिया विवरण प्रिया है सब्सक्राइब यहां पर मिला इस चेका प्लोग करेंगा तो किन जीर का विबरोगे लेना हूँ तो उना पर हम इस चिन्न का प्रियों करते हैं और अप्रिम है कोस्थर इसका चिन्न कोस्थर का चिन्न यह रहे हैं तो यदि हम किसी चीज को विज़ेश रूप से दिखाना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब कोस्थर चिन्न का प्रियों करते हैं झाल तो वाट के है नाट और लक्षमण बन में गए अब इसके अलावा दुशा वाट के है ताली दास संस्कृत के महातर थे तो काली दास संस्कृत के महातर थे इसमें संस्कृत के तो बच्चों यह विलांग चिंद्धों का प्रियोग और विलांग चिंद्धों के प्रियोग में साथानी वरतनी चाहिए क्योंकि इससे आर्थे का आर्ष हो जाता है और आगली वीडियो मैं आपको कारत के दूर के बारे में बताओंगा तब तक के लिए धन्यवाद करें